कि यह को बजट में भी मिल जाती है मार्केट में इसके मार्पी तो पांच हजार है बट यह एमार्पी कर नहीं जाएगा आप यह दो हजार से धाई हजार के बीच में हमको हर दुकान में मिल जाएगी और यह ना सबसे बेश्ट ग्रीस होती है वाइट है और इसमें लीथियम बहुत अच्छा है चिकना है और अच्छी अच्छे ग्रीस है इस ग्रीस को यूज करने से हमारे जेजी भी के पुर्जे जल्ली खराब नहीं होंगे बकेट भी ज्यादा सर्विस देगा पिन सर्विस देंगी बोसिंग बार बार बोसिंग नहीं करानी पड़ेगी हमको और बेरिंग के लिए ना यह रैड जेल का यूज करें बेरिंग के लिए जो अंगले चेके के जो बेरिंग होते है क्रॉस होती है इस ग्रीस को यूज करें यह लॉंग लाइफ है रैड जेल है यह दिब बॉयल की है यह भी अच्छी ग्रीस है बेरिंग में यह ग्रीस कभी-कभी हब खोलके बेरिंग में यह ग्रीस को अपन डाल सकते हैं, जिससे बेरिंग की लाइफ ज़्यादा दिन तक रहेगी, ज़्यादा अच्छे से चलेंगे, कभी-कभी हम ग्रीश नहीं मार पाते हैं, ऑपरेटर कभी-कभी क्या है, पि टाइम नहीं मिलता है, तो ये रेड जेल अगर बेरिंग में अपन ये रेड जेल भर देते है कि हाथ से भर दें क्गोलके हवत के सामने का जो एलंकी से उसका जो कैप होता है उस कैप को खोलके अपन इसे डाल सकते हैं है और फिर इसके बाद कैप को ऊपर से लगा सकते हैं जिससे बेरिंग की लाइफ है जादा दिन तक रहेगी अच्छा चलेगा तूटेगा नहीं यह ग्रीश का यूज हमेशा करें सबसे सस्ता ग्रीश है यह ग्रीश भी मार्केट में आपको अधाई सो तीन सो रोपर किलो की रेंज में मिल जाएगा